हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विभा और स्वागत है आप सबका अपने चैनल vibha's kitchen and lifestyle में। आज मैं आप सबके लिए diwali special chakli की रेसिपी लेकर आई हूं, जो कि बहुत ही यमी बनकर तैयार हुआ है और इसे मैंने बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ भी बनाकर तैयार किया है फ्रेंड्स, और फटाफट से बनकर तैयार हो गई है क्रिस्पी चकली। तो फ्रेंड्स, इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो इससे पहले कि मैं इसकी रेसिपी को शुरू करूं, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने सेम कटोरी से एक कटोरी बेसन लिया है और एक कटोरी मैंने चावल का आटा लिया है। इसे हम एक छलनी में डालकर अच्छे से इसे छान लेंगे ताकि इसमें जो भी खुरदरा या मोटा भाग रहे वो बाहर रह जाए और उसे हम बाहर निकाल के रख देंगे। तो देखिए, मैंने इसे अच्छे से छान लिया है। अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे एक स्पून की सहायता से। तो अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून जीरा पाउडर, वन टीस्पून जीरा पाउडर हम इसमें डालेंगे फ्रेंड्स। और साथ ही हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून हल्दी पाउडर, साथ ही हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून हींग। हींग वन टू टीस्पून से थोड़ा कम लेना है हमें। और साथ ही हम इसमें सफ़ेद तिल डाल देंगे वन टेबल स्पून। तो सफ़ेद तिल मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम इसका एक डो तैयार करेंगे। डो तैयार करने से पहले हम इसमें डालेंगे one and half table spoon घी। घी के जगह आप बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे आप रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं, बस मोयन के लिए इस्तेमाल होता है। अब हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। तो मैंने वन एंड हाफ टी स्पून नमक इसमें डाला है। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक डो तैयार कर लेंगे। तो पहले हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि सारे मसाले एक साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। तो हम इन्हें मिक्स कर लेंगे पहले एक स्पून की सहायता से। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक डो तैयार करेंगे। बिल्कुल सॉफ्ट डो तैयार करना है हमें इसका। तो हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इस तरह से इसका डो फटाफट से तैयार करके रख लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पहले ये इन्हें मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे अजवाइन और कलौंजी। तो मैंने वन टीस्पून अजवाइन और कलौंजी को इसमें डाल दिया है। दोनों मिक्स था फ्रेंड्स, तो आपको वन टीस्पून दोनों मिक्स करके ले लेना है। और अब हम फिर से इसका एक डो तैयार कर लेंगे। तो डो तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। अब हम इसे साइड में रख देंगे और एक चकली स्टैंड लेंगे। चकली स्टैंड में हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, इसमें हमें स्प्रेड कर देना है, यानी कि चारों तरफ से हमें अच्छे से ऑयल लगा देना है ताकि जब हम इसमें अपना डो डालेंगे चकली का तो वो चिपके ना इसके साइड में। तो इसे हम पहले ऑयल से ग्रीस कर लेंगे अच्छे तरीके से।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब हम इसमें से थोड़ा थोड़ा सा आटे के पार्ट में से जो हमने डो तैयार किया है उस पार्ट में से थोड़ा थोड़ा लेकर हम चकली स्टैंड में भर देंगे। तो इस तरह से हमें चकली स्टैंड में भर देना है। अब हम इन्हें बंद कर देंगे और इस तरह से गोल घुमाते हुए चकली स्टैंड को बंद कर देंगे। अब एक प्लेट में गोल गोल घुमाते हुए हम सारी की सारी चकली बनाकर पहले इस तरह से तैयार कर लेंगे। तो सारी चकली को हमें इस तरह से गोल गोल घुमाते हुए बना लेना है, यानी कि जो चकली स्टैंड है उसे गोल गोल घुमाते हुए हम सारी चकली बनाकर तैयार कर लेंगे इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स, कितना डिलीशियस, अभी कितना सुंदर लग रहा है। जब ये छन कर तैयार होगा तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा और बहुत ही क्रिस्पी बनता है फ्रेंड्स। तो आप इस दिवाली से ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने इसे अच्छे से सारे के सारे चकली बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। तो डीप फ्राई करने के लिए मैंने पैन में डाला है four tablespoon refined oil. Refined oil की जगह आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब तेल अच्छे से गर्म हुआ है या नहीं, इसे चेक करने के लिए हम थोड़ा सा पीसेज इसमें डालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। ये कितनी जल्दी छनकर क्रिस्पी हो गया है। तो अब हम इसे निकाल कर साइड में रख देते हैं और बाकी के जो हमने चकली बनाए हैं वो चकली हम इसमें धीरे धीरे करके डाल देंगे एक एक करके, और इसे हमें दोनों साइड से क्रिस्पी होने तक पकाना है। फ्रेंड्स, एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब भी आप पैन में चकली को डालें तेल डालने के बाद, तो पैन का गैस का जो फ्लेम है वो बिल्कुल मीडियम होना चाहिए। ना इसे हमें हाई फ्लेम पर बनाना है और ना बिल्कुल लो फ्लेम पर बनाना है, क्योंकि अगर हम लो फ्लेम पर बनाएंगे तो ये बिखर जाएगा। तो इसलिए आपको इसका फ्लेम मीडियम ही रखना है और हाई फ्लेम पर बनाएंगे तो ये जल्दी ही जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसे आप मीडियम फ्लेम पर ही बनाएँ। तो इस तरह से मैंने सारे के सारे चकली पैन में डाल दिए हैं और इन्हें हम दोनों तरफ से क्रिस्पी ब्राउन होने तक पका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, चकली बनकर तैयार है। दोनों तरफ से बिल्कुल इसी सेम कलर में हमें चकली बनाना है, यानी कि क्रिस्पी ब्राउन होना चाहिए और बिल्कुल ब्राउनिश कलर होना चाहिए। अगर आप इसे तुरंत उतार देंगे ना तो ये अंदर से कच्चा ही रह जाएगा। तो इसे हमें थोड़ा क्रिस्पी ब्राउन बनाना है। तो इसका कलर थोड़ा रेडिश हो जाएगा जब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। तो तो चकली बनकर हमारी तैयार है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में फ्रेंड्स टिश्यू पेपर रख लीजिएगा ताकि जो भी ऑयल है वो ज़्यादा इस ये ऑयली ना बन पाए और जो भी ऑयल इसमें है वो सारे टिश्यू में सोख ले। तो आप एक टिश्यू पेपर डालकर, चाहे अगर आपके पास टिश्यू पेपर अवेलेबल ना हो तो आप न्यूज़पेपर डालकर भी इसे प्लेट में डाल सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, चकली बनकर रेडी हो चुकी है और बहुत ही क्रिस्पी बनी है, बिल्कुल मार्केट के जैसा। मैं आपको एक तोड़ के दिखा रही हूँ कि ये कितना क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, इस दिवाली आप इस क्रिस्पी चकली को ज़रूर ट्राई करें अपने घर पर। और फ्रेंड्स, अगर रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को प्लीज़ पूरा वॉच करें। Thank you friend.